लीप चौक पूजन करें गोवर्धन का आज, गौ रक्षा की शपथ ले पूरा देश समाज। दंभ इंद्र का तोड़ कर किया अचंभित काज, सहज भाव से कृष्ण ने उठा लिया गिरिराज। गोवर्धन ममतार दो विनय करो स्वीकार, अंतस अवगुण खान है कैसे हो उद्धार। ये जग काली कोठरी पीड़ित है संसार, गोवर्धन फिर आज लो धरती पर अवतार। जय श्री राधे, हरे कृष्णा। आप सभी को Govardhan Puja की हार्दिक शुभकामनाएं। गोवर्धन पर्वत को योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण का साक्षात स्वरूप माना गया है। गिरिराज गोवर्धन को प्रत्यक्ष देव की मान्यता प्राप्त है। इन्हीं गोवर्धन पर्वत को द्वापर युग में भगवान कृष्ण द्वारा देवराज इंद्र का मद चूर करने के लिए और ब्रजवासियों को इंद्र के कोप से बचाने के लिए सात दिनों तक अपने वाम हाथ की कनिष्ठा अंगुली के नख पर धारण किया गया था। कलयुग में गिरिराज गोवर्धन को भगवान कृष्ण का साक्षात स्वरूप मानकर उनकी परिक्रमा की जाती है। गिरिराज गोवर्धन की ये परिक्रमा अनंत फलदायी और पुण्यप्रद होती है। पांच दिनों के दीपावली के महापर्व में चौथे दिन Govardhan Puja की जाती है। हर साल कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को Govardhan Puja का पर्व मनाया जाता है, जिसे अन्नकूट भी कहते हैं, क्योंकि इस दिन घरों में अन्नकूट का भोग बनाकर भगवान कृष्ण और गोवर्धन महाराज को अर्पित किया जाता है। Govardhan Puja के दिन गाय के गोबर से घर में गोवर्धन महाराज की प्रतिमा बनाई जाती है और पूरे परिवार के साथ पूजा अर्चना की जाती है। इस बार दीपावली दो दिन मनाए जाने के कारण Govardhan Puja की तिथि को लेकर भी कंफ्यूजन बना हुआ है। लोगों में ये असमंजस है कि Govardhan Puja एक नवंबर को करनी चाहिए या फिर दो नवंबर को। तो चलिए आपको बताते हैं साल 2024 में Govardhan Puja कब है और पूजा का शुभ मुहूर्त कब कब रहेगा। गोवर्धन पर्वत जो कि Vrindavan से लगभग 21 किलोमीटर दूरी पर है, अगर हो सके तो इस दिन भक्तों को गिरिराज गोवर्धन जी की परिक्रमा करनी चाहिए, नहीं तो अपने घर पर भी आप गोवर्धन पर्वत की प्रतिमा गाय के गोबर से बनाकर उनका विधि विधान से पूजन करके भी घर पर ही परिक्रमा करके पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। हिंदू धर्म में कोई भी पूजा शुभ मुहूर्त में की जाती है। शुभ मुहूर्त में यदि पूजा करते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है और पूजा भी सफल हो जाती है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं Govardhan Puja के शुभ मुहूर्त के बारे में, फिर आप जानेंगे कि किस तरह से आप घर पर भी Govardhan Puja कर सकते हैं। इस बार कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा तिथि प्रारंभ होगी एक नवंबर शुक्रवार शाम छह बजकर सत्रह मिनट से और तिथि समाप्त होगी दो नवंबर शनिवार को रात आठ बजकर बाईस मिनट पर। और इस बार Govardhan Puja दो नवंबर शनिवार को की जाएगी। अब जानिए इस दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। दो नवंबर शनिवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर छत्तीस मिनट पर और सूर्यास्त शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह पाँच बजे से पाँच बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इस दिन बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं जो कि आयुष्मान और सौभाग्य योग है। और आयुष्मान योग सुबह ग्यारह बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। बाद में सारा दिन सौभाग्य योग रहेगा। राहु काल जो कि अशुभ मुहूर्त होता है सुबह नौ से साढ़े दस बजे तक रहेगा।
Govardhan Puja कुछ जगह पर सुबह, कुछ जगह पर दोपहर और कुछ जगह पर शाम के समय की जाती है। तो सुबह की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट से आठ बजकर छियालीस मिनट के बीच में। दोपहर में तीन बजकर तेईस मिनट से शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट के बीच में आप Govardhan Puja कर सकते हैं और शाम को पाँच बजकर पैंतीस मिनट से छह बजकर एक मिनट के बीच में पूजा कर सकते हैं। जब भी आप पूजा करते हैं उससे कुछ घंटे पहले आपको गोवर्धन पर्वत की आकृति बना लेनी चाहिए। Govardhan Puja करने से पहले आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं। जिन भी देवी देवता को आप मानते हैं पहले उनकी पूजा अर्चना करें, फिर बाद में घर पर गाय का गोबर लेकर आएं। ध्यान रखिएगा कि गोबर पूरी तरह से शुद्ध हो, यानी गोबर में कंकड़ पत्थर ना हो और उसमें ना ही गंदी मिट्टी मिली हुई हो। गोवर्धन पर्वत की आकृति हमेशा खुले आसमान के नीचे बनाई जाती है। आप घर के मुख्य द्वार पर, घर के आंगन में, छत पर, बालकनी में भी बना सकते हैं। गाय के गोबर से भगवान गोवर्धन की शयन की मुद्रा में यानी लेटी हुई मुद्रा में आकृति बनाई जाती है और गोवर्धन भगवान की नाभि की जगह पर गड्ढा किया जाता है जिस पर मिट्टी का दीपक रखा जाता है। नाभि वाले दीपक को दूध, दही, शहद, बताशे और गंगाजल से भरा जाता है। भगवान की आकृति को फूलों से सजाया जाता है और जब भी आप आकृति बनाते हैं तो मन ही मन भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का जाप लगातार करते रहें या फिर भजन गाते रहें। गोवर्धन पर्वत की आकृति के साथ ही आप गौ माता, ग्वाल बाल या फिर पेड़ पौधे आदि भी आकृति गोबर से बना सकते हैं। खीलों से भगवान का श्रृंगार कर सकते हैं। सुंदर अबीर गुलाल से भी आप गोवर्धन पर्वत को सजा सकते हैं। कुछ जगह पर करवा चौथ के व्रत में जो सीकें प्रयोग की जाती हैं, सरैये जिन्हें कहते हैं, तो उनका उपयोग आज के दिन पूजा में किया जाता है। गोवर्धन पर्वत पर उन सीकों को गोबर में रोप कर खड़ा कर दिया जाता है। फिर गोवर्धन पर्वत की पूजा करते समय आप दीप प्रज्वलित करें और भगवान का ध्यान करते हुए भगवान को नैवेद्य और फल अर्पित करें। कोई भी पुरुष सदस्य एक लोटे में गंगा जल लेकर दूसरा सदस्य परिक्रमा करने वाले व्यक्ति के पीछे पीछे चले। आगे वाला व्यक्ति लोटे से गंगा जल गिराते हुए आकृति के चारों ओर परिक्रमा करे। दूसरा व्यक्ति हाथों में खील लेकर थोड़ी थोड़ी खील या फिर कुछ जगह पर ज्वारे लेकर भी या धान लेकर भी परिक्रमा की जाती है। थोड़े थोड़े धान गिराए जाते हैं। सात बार परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा नंगे पैर ही करनी चाहिए। परिक्रमा करने के बाद गोवर्धन पर्वत की आरती उतारें। नाभि वाले दीपक में जो भी आपने प्रसाद नैवेद्य रखा है उसे परिवारजनों में बांटकर खुद भी ग्रहण करें। और आज के दिन खास तौर पर गायों की भी पूजा की जाती है। गायों को स्नान कराकर उनके सींगों पर घी मलकर उनका श्रृंगार किया जाता है, तिलक लगाया जाता है। अगर आपके घर में गाय है तो आप गाय का पूजन कर सकते हैं, नहीं तो आसपास गायों का भी पूजन आप कर सकते हैं। और इस दिन घर में बने जाने वाले जो व्यंजन है, पकवान है, उसका पहला हिस्सा गौ माता के लिए निकालना चाहिए। इस दिन गोवर्धन पर्वत के साथ ही गौ माता की भी सात बार परिक्रमा करने से धन प्राप्ति की कामना पूर्ण हो जाती है या कोई आपकी खास मनोकामना है तो वो भी पूरी हो जाती है।
Govardhan Puja करने के बाद अगले दिन आप विसर्जन कर सकते हैं, जिसमें जो भी गोबर आपने पूजा में प्रयोग किया है उसे आप कपड़े की सहायता से इकट्ठा कर लें। झाड़ू आपको उस जगह पर नहीं मारनी है। पहले कपड़े की सहायता से सारा गोबर इकट्ठा करके जो भी इसमें फूल पत्ते आपने प्रयोग किए हैं, सीके हैं, उनको विसर्जित कर देना चाहिए और जो गोबर है उसे अपने घर में पेड़ पौधों में डाल देना चाहिए। इसके बाद आपको उस जगह पर पानी से धोने के बाद साफ कर देना चाहिए। इस तरह से आप Govardhan Puja कर सकते हैं। अन्नकूट एक विशेष प्रकार का भोग होता है जो इस दिन भगवान श्री कृष्ण और गोवर्धन पर्वत पर अर्पित किया जाता है, जिसमें इस मौसम में आने वाली लगभग सभी सब्जियों का प्रयोग किया जाता है। सभी सब्जियां एक साथ पकाई जाती हैं और फिर उसका भोग भगवान को लगाया जाता है। तो आप अन्नकूट का भोग यदि चाहें तो इस दिन लगा सकते हैं और प्रसाद रूप में बांटकर खुद भी ग्रहण कर सकते हैं, नहीं तो जहां कहीं भी अन्नकूट बट रहा हो वहां पर प्रसाद रूप में खुद भी पाने का प्रयास अवश्य करें। ध्यान रखिएगा, अगर आप कान्हा जी की विशेष कृपा पाना चाहते हैं और आप चाहते हैं Govardhan Puja आपकी सफल हो तो अन्नकूट के अगले दिन भगवान श्री कृष्ण को खिचड़ी का भोग जरूर लगाएं। खिचड़ी साधारण तरीके से आप बनाकर, जिसमें लहसुन प्याज बिल्कुल भी ना हो, उसका भोग पहले भगवान को अर्पित करें, फिर स्वयं भी ग्रहण कर सकते हैं। गोवर्धन बनाते समय गोवर्धन का मुंह पश्चिम दिशा में रखना चाहिए। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी।